हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने YouTube channel exam ewarriors पे। पिछली वीडियोस में हमने 3.1 एक्सरसाइज के कुछ क्वेश्चंस किए थे, आज हम उसके आगे कंटिन्यू करते हैं। तो आज हम शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन से, जिसमें दो मैट्रिक्स दिए हुए हैं। आपका मैट्रिक्स जो लेफ्ट हैंड साइड का है वो राइट हैंड साइड के बराबर है, ये क्वेश्चंस में आपका ये शो कर रहा है। तो इस चीज़ का यूज़ करके हमको ए बी सी और डी का मान निकालना है। तो कंटिन्यू करते हैं। सबसे पहले ये जानिए कि जो इसमें अभी तक हमने सीखा था, आव्यूहों की समानता में हमने सीखा था कि किसी भी आव्यूह का जो एलिमेंट होगा वो जिस आव्यूह के बराबर होगा उसके जो भी संगत एलिमेंट्स होंगे वो आपस में बराबर होंगे। तो इसका ये संगत एलिमेंट्स इसके बराबर होगा, ये संगत एलिमेंट इसके बराबर होगा और ये संगत एलिमेंट्स इसके बराबर होगा। सेम इसी तरह ये जो संगत एलिमेंट्स इसके बराबर होगा। तो इसको हम इक्वेशंस की तरह यूज़ करते हैं। ये कैसे है, ए माइनस बी किसके बराबर है, ये बराबर होगा इस इक्वेशन, इस वैल्यू के, मतलब ए वन वन एलिमेंट इस आव्यूह का ए वन वन एलिमेंट इसके बराबर होगा। ये आपकी कौन सी इक्वेशन हुई, पहली। सेम इसी तरह इस आव्यूह में इसकी पोजीशन क्या है, ए वन टू अवयव है और यहाँ पे ए वन टू फाइव है, तो ए वन टू इस आव्यूह का, ए वन टू इस आव्यूह का दोनों बराबर होंगे। टू ए प्लस का सी बराबर फाइव, ये एक आपकी दूसरी इक्वेशन हुई। अब ये क्या हुआ, ए टू वन और इधर क्या है, ए टू वन, तो टू ए माइनस बी बराबर ज़ीरो, तीन नंबर की इक्वेशन। ए टू टू क्या है, थ्री सी प्लस डी बराबर थर्टीन। हमारे पास चार अननोन है, ए बी सी और डी। हमारे पास चार अननोन है तो हमारे पास इक्वेशंस भी चार होनी चाहिए, जो हमें चार इक्वेशंस मिल चुके हैं, एक, एक दो तीन और चार। तो इन्हीं चार इक्वेशन का यूज़ करके हमको ए बी और सी डी की वैल्यू निकालनी है। तो देखिए सबसे पहले किसी का मिलान करिए, यहाँ पे क्या है, ए और बी है। अब देखिए कहीं और ए बी है, यहाँ है ए और बी। तो सबसे पहले इन दोनों इक्वेशन का यूज़ कर लीजिए। तो क्या है कि समीकरण एक और दो से एक और दो का क्या करना है? कुछ ऐसा यूज़ करिए जिससे दोनों में कोई भी संबंध आ जाए। तो क्या करना है? ए माइनस बी लिखिए, ये आपका है माइनस वन, और उसके साथ लिखिए टू ए माइनस बी बराबर ज़ीरो। अब यहाँ पे ऐसा क्या करें कि जिससे कोई ना कोई इसका कट जाए। तो यहाँ पे अगर हम दोनों को घटा दें तो बी आपका हट जाएगा। घटा दीजिए, घटाने पे आपका बी हट गया। यहाँ पे माइनस का टू ए है, यहाँ का प्लस का ए, तो यहाँ क्या बचेगा? माइनस का ए। यहाँ पे क्या बचेगा? माइनस का वन। तो ए की जो वैल्यू आई है वो क्या आई है? वन। हमें ए की वैल्यू प्राप्त हो गई है। अब हम ए की वैल्यू यूज़ करके हम बी की वैल्यू निकालेंगे। तो आगे कंटिन्यू करिए, इस ए की वैल्यू समीकरण एक में रखिए। समीकरण एक में एक ए बराबर वन रखने पर, जब आप समीकरण एक में ए बराबर वन रखेंगे तो क्या आएगा? यहाँ रखिए वन माइनस बी बराबर माइनस वन। इस मा, इस वन को उधर भेजें, क्या आएगा? माइनस बी बराबर minus one minus one, minus B बराबर माइनस का टू, तो ये दोनों माइनस कटेंगे तो बी बराबर क्या आएगा आपका? टू। अब आपके पास ए की वैल्यू भी है और बी की वैल्यू भी है। तो देखिए ए और बी का यूज़ करके आप किसी और की वैल्यू निकालिए। अब देखिए इक्वेशन दो का यूज़ करिए। इक्वेशन दो में जब आप ए की वैल्यू वन रखेंगे, समीकरण दो का यूज़ करने पर, समीकरण दो में क्या है? Two A plus C, two A plus का सी बराबर क्या दिया हुआ है आपका? फाइव। ये देखिए ये दिया हुआ है। अब हमको क्या करना है, यहाँ पे ए बराबर वन रखना है, two into one plus C बराबर फाइव, तो टू प्लस सी बराबर फाइव, सी की वैल्यू क्या आएगी? सी बराबर फाइव माइनस टू थ्री। हमें सी की वैल्यू प्राप्त हो गई। अब हम इस सी की वैल्यू का यूज़ करके, सी की वैल्यू यूज़ करके हम डी की वैल्यू निकालते हैं। तो देखिए डी कहाँ कहाँ पे है, डी सिर्फ एक इक्वेशन में है, तो समीकरण चार से, चार में क्या है? Three C plus D, three C की वैल्यू थ्री प्लस डी बराबर थर्टीन।
तो यहाँ पे थ्री थ्री ज़ा नाइन, तो डी बराबर क्या आया, थर्टीन माइनस नाइन, तो डी बराबर आया फोर। यहाँ पे आपको सभी वैल्यूज़ प्राप्त हो चुकी हैं। यहाँ पे आपको ए की वैल्यू मिल गई, ये आपकी ए की वैल्यू, ये आपकी बी की वैल्यू, ये आपकी सी की वैल्यू और ये अभी डी की वैल्यू। हमें यही तो निकालना था, ए बी सी और डी। यहाँ पे हमें ये सभी वैल्यूज़ प्राप्त हो गई हैं। शुरू में हमने ये सीखा था कि, कि आव्यूह का यूज़ करके आप रेखीय समीकरण को हल कर सकते हैं। ये सभी रेखीय समीकरण ही तो हैं, पावर वन पावर वन। यहाँ पे हमने रेखीय समीकरण का यूज़ करके ए बी और सी डी का मान निकाला। अब आगे बढ़ते हैं। आगे जो क्वेश्चन नंबर एट आपका दिया हुआ है वो क्या कह रहा है कि आपका क्वेश्चन नंबर जो एट है, क्वेश्चन नंबर एट क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर एट जो है वो कह रहा है कि ए बराबर आपका कोई आव्यूह दिया है, ए बराबर दिया हुआ है ए आई जे, ए आई जे दिया हुआ है और लिखा हुआ है यहाँ एम क्रॉस एन। आपसे ये पूछा जा रहा है कि ये एक वर्ग आव्यूह होगा जब ऑप्शन में दिया हुआ है, पहला ऑप्शन ए नंबर ऑप्शन है एम इज, पहला ऑप्शन क्या दिया हुआ है M is less than N, दूसरा ऑप्शन दिया हुआ है M is greater than N, तीसरा ऑप्शन दिया हुआ है, तीसरा ऑप्शन क्या है M is equal to N, fourth option है none of these, none of these, इनमें से कोई नहीं। तो आपने जब वर्ग आव्यूह की डेफिनेशन पढ़ी थी तो वहाँ पे क्या था कि कोई ऐसा आव्यूह जिसमें पंक्ति बराबर क्या होता है, स्तंभ, पंक्ति और स्तंभ बराबर होते हैं, वो क्या होता है, वर्ग आव्यूह। तो यहाँ पे क्या है, ज-, जहाँ पे क्या है, ये एम क्या रिप्रेजेंट करता है, एम रिप्रेजेंट करता है पंक्तियों को और एन किसको करता है, स्तंभों को। तो यहाँ पे एम और एन जिसमें बराबर है वो क्या रिप्रेजेंट करेगा, वर्ग आव्यूह। तो इसका सी नंबर ऑप्शन सही है। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन क्या है, अब देखते हैं question number nine. Question number nine में क्या है कि यहाँ भी पूछा जा रहा है कि x तथा y के प्रदत्त किन मानों के लिए आव्यूहों के निम्न वर्ग समान हैं। तो इन दोनों को, इन दोनों आव्यूहों को बराबर करके चेक करते हैं कि किन वैल्यूज़ के लिए ये इक्वल हैं। तो देखते हैं, का मैट्रिक्स है, यहाँ पे यहीं पे हम बराबर किए ले रहे हैं। तो थ्री एक्स प्लस सेवन किसके बराबर होगा? थ्री एक्स प्लस सेवन बराबर होगा ज़ीरो के। थ्री एक्स प्लस सेवन बराबर होगा ज़ीरो के और y माइनस टू बराबर होगा टू बराबर होगा फाइव के। यहाँ पे क्या होगा? Y प्लस वन क्या है? Y प्लस वन आपके आठ के बराबर है और टू माइनस थ्री एक्स बराबर है आपके फोर के। अगर यहाँ पे हमें एक चीज़, यहाँ पे हमारे पास दो अननोन है और इक्वेशन कितनी है हमारे पास है? दो से अधिक हैं। इक्वेशन हमारे पास चार हैं। तो यहाँ पे क्या है कि अगर हम y की वैल्यू यहाँ से निकालें, दूसरा इक्वेशन ये, थर्ड ये और चौथा ये। पहली चीज़ यहाँ पे ये देखिए कि y माइनस टू बराबर क्या है? फाइव। तो यहाँ से y की वैल्यू क्या आएगी? Y बराबर आएगा five plus two, five plus two बराबर सेवन आई। Y की वैल्यू ये है। यहाँ पे अगर हम y की वैल्यू निकालें इस समीकरण से, समीकरण तीन से अगर हम y की वैल्यू निकालें तो y प्लस वन बराबर कितना है? एट। तो यहाँ से क्या आएगी y की वैल्यू? यहाँ से भी y की वैल्यू सेवन आएगी। अब x की वैल्यू की बात करते हैं। यहाँ पे x की वैल्यू क्या आएगी? समीकरण एक से अगर हम x की वैल्यू निकालें तो थ्री एक्स बराबर माइनस का सेवन, तो x के बराबर क्या आएगा? माइनस सेवन बाई थ्री। और यहाँ से निकालें तो भी कितना आएगा? माइनस का three x minus seven by three. और इससे निकालें टू माइनस थ्री एक्स बराबर फोर है, इससे निकालें तो क्या आएगा x की वैल्यू? माइनस, यहाँ फोर में से टू गए, फोर माइनस टू, और यहाँ पे भी माइनस थ्री रहने दीजिए, तो माइनस थ्री एक्स बराबर यहाँ पे टू आया, x की वैल्यू यहाँ पे आई टू बाई थ्री माइनस का। तो यहाँ पे x की दो अलग अलग वैल्यूज़ आ रही हैं, जबकि अगर ये आव्यूह दोनों बराबर हैं तो यहाँ पे x और y की वैल्यू सेम आनी चाहिए। X मतलब x की दो वैल्यूज़ अलग अलग आ रही हैं, इनको सेम आना चाहिए, और इनमें से किसी इक्वेशन से मिल भी नहीं रहा है, तो क्या होगा? Y की वैल्यू सेवन और x की value minus two by three. तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि x की दो वैल्यू आ रही हैं, x की दो वैल्यू नहीं आ सकती। अगर ये लीनियर इक्वेशन है तो यहाँ पे x की सिंगल वैल्यू होनी चाहिए, इसलिए यहाँ पे क्या हम बोल सकते हैं कि ज्ञात करना संभव नहीं है। हमारे पास यहाँ पे y की तो सिंगल वैल्यू, परंतु x की वैल्यू हमारे पास दो अलग अलग वैल्यूज आ रही हैं, एक जगह माइनस सेवन बाई थ्री आ रही है और एक बार माइनस टू बाई थ्री, इसलिए हम ये बोल सकते हैं ज्ञात करना संभव नहीं है।
क्योंकि हमें x की सिर्फ एक ही वैल्यू आनी चाहिए। अगर हमारे पास दो इक्वेशन है तो दो इक्वेशन से भी x की वैल्यू सेम आनी चाहिए। जैसे y की वैल्यू सेम आई है, ऐसे ही x की वैल्यू भी सेम आनी चाहिए, अलग अलग नहीं आ रही आनी चाहिए। यहाँ पे अलग अलग आ रही हैं, इसलिए यहाँ हम ये बोल सकते हैं ज्ञात करना संभव नहीं है। तो आगे बढ़ते हैं। आगे क्वेश्चन जो है आपका, ये क्वेश्चन कौन सा था आपका, नाइन नंबर। जो आपका क्वेश्चन नंबर टेन है उसमें क्या है, आपको एक दिया हुआ है थ्री क्रॉस थ्री कोटि का कोटि होनी चाहिए, थ्री क्रॉस थ्री का कोई आव्यूह थ्री क्रॉस थ्री ऑर्डर को होना चाहिए। और इसमें जो आप एलिमेंट्स रखोगे, जो आप उसमें एलिमेंट्स रखोगे वो आपके ज़ीरो या वन होना चाहिए, मतलब आपका एक ऐसा मैट्रिक्स होना चाहिए। ये इसका क्रम होगा थ्री क्रॉस थ्री। और जो एलिमेंट्स होंगे या तो ऐसे लिख सकते हो zero one zero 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 one one zero zero, मतलब कुछ भी करो आप ज़ीरो वन ही यूज़ करेंगे। तो इस, इस मेथड ऐसे ज़ीरो वन करके आप इसके कुल कितने पैटर्न बना सकते हो, मतलब थ्री क्रॉस थ्री कोटि के ऐसे आव्यूहों की कुल कितनी संख्या होगी जिनकी प्रत्येक प्रविष्टि ज़ीरो या वन हो। तो देखते हैं जो आपका ए वन वन पोजीशन है, इस पोजीशन पे आप कितने रख सकते हैं अवयव, या तो ज़ीरो रखेंगे या वन रखेंगे। इसके लिए आपको थोड़ा पीछे जाना पड़ेगा, यहाँ पे आपका परमुटेशन का थोड़ा, आपके क्रमचय संचय का थोड़ा सा नियम लगेगा। तो यहाँ पे क्या है, सबसे पहले आप ए वन वन की सोचिए, यहाँ पे आपको ए वन वन है, ए वन टू है, ए वन थ्री है, ए टू वन है, ए टू टू है, ए टू थ्री है, A three one, A three two, A three three. यही तो आपका है थ्री क्रॉस थ्री ऑर्डर का, ये आपका अवयव वो है मैट्रिक्स है थ्री क्रॉस थ्री का। आप देखिए इस पोजीशन पे कितने एलिमेंट्स रखे जा सकते हैं, दो, या तो ज़ीरो रखे जाएँगे या वन, क्योंकि हमें इतना ही बोला गया है। तो इस, इस जगह पे आपके पास टोटल कितने जगह हैं, टोटल आपके पास प्लेस हैं नौ प्लेस हैं, आपके पास नौ प्लेस हैं, एक दो तीन चार पाँच छः तीन छः सात आठ और ये नौ। आपके पास टोटल नौ प्लेसेस हैं। पहला प्लेस आपका ये है जहाँ पे आप दो एलिमेंट्स रख सकते हैं, ज़ीरो या वन। दूसरी जगह पे भी आप ज़ीरो या वन रख सकते हैं। तीसरी जगह पे भी ज़ीरो या वन रख सकते हैं। दूसरी चीज़, आपके यहाँ पे अवयवों का रेपिटेशन होगा, क्योंकि आपके पास नौ नौ जगह हैं और आपको रखने हैं ज़ीरो या वन तो यहाँ पे रेपिटेशन मतलब उनका बार बार एक ही एक ही संख्या का बार बार उपयोग आप कर सकते हैं, क्योंकि आपको नौ जगह हैं और वहाँ पे ज़ीरो या वन ही फिल करना है। तो आप ज़ीरो अगर आप सोच रहे हैं कि रिपीटिशन नहीं करेंगे तो ज़ीरो आप एक जगह रखोगे तो बाकी क्या खाली नहीं रहेंगे। तो क्या रखना है आपको? ज़ीरो या वन, हर जगह की क्या है? दो दो चांसेस हैं। तो हर जगह के लिए आप ज़ीरो या वन रख सकते हैं। तो क्या हुआ? पहली जगह पे ज़ीरो या वन तो दो चांस हुए। यहाँ पे भी दो, यहाँ पे भी दो, यहाँ पे भी दो, और नौ जगह हैं तो सब जगह दो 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 बार चांस है आपके पास ज़ीरो या वन। तो ये आपके पास टोटल क्या हुआ? टू की पावर नाइन। इसका जो भी आपका रिजल्ट आया वो आपका आंसर हुआ होगा। आपके पास चार ऑप्शन दिए थे, कौन कौन से थे? ऐसे ही थे, दो सौ सत्ताईस, वो सॉरी, देख सकते हैं। आज के लिए इतना ही रखते हैं।